हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए देखते हैं मंडे के दिन Bank Nifty और nifty के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे Bank Nifty और उसके बाद देखेंगे nifty. तो आप लोग देख सकते हैं हम nifty bank के चार्ट पे आ चुके हैं। तो देखिए आज के दिन क्या हुआ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं गैप अप ओपनिंग हुई और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मूवमेंट थोड़ा सा दिखाया और उसके बाद देखिए पूरा का पूरा दिन जो Bank Nifty रहा पूरा साइडवेज रहा। मैंने हालांकि कल के एनालिसिस के वीडियो के अंदर कहा हुआ था जो कल भी हो सकता है जो Bank Nifty के अंदर कॉल और पुट दोनों ही ट्रैप किए जाएंगे। जिन्होंने मेरे एनालिसिस को आज के दिन फॉलो किया होगा वो लोग आज के दिन अच्छा खासा प्रॉफिट के अंदर रहा होगा। तो चलिए देख लेते हैं मंडे के दिन जो है Bank Nifty के अंदर कौन-कौन सा लेवल इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों, अगर मंडे के दिन bank Nifty gap up opening होती है वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा लेवल ये वाला लेवल। ठीक है दोस्तों, ये मेक और ब्रेक लेवल होगा। ये बहुत ही क्रूशियल रेजिस्टेंस के रूप में कामकाज करेगी मंडे के दिन। अगर यहाँ पे गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें यहाँ पे जब पाँच मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे कॉल बाय करेंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलेगा पुट बाई करने का। ऐसा मैंने क्यों कहा, देखिए यहाँ पे जो है देखिए मल्टीपल टाइम जो है यहाँ से रजिस्टेंस लिया गया है। ठीक है दोस्तों, मल्टीपल टाइम यहाँ से रजिस्टेंस लिया गया है। तो अगर ये लेवल मंडे के दिन टूटती है या तो गैप अप ओपनिंग हो या फिर इस लेवल को ब्रेकआउट करेगी, तब हमें यहाँ पे जो है अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। देखिए कंडीशन इसमें दो होगी, अगर गैप अप ओपनिंग होती है तब तो हमें यहाँ पे पुट साइड की तरफ अपॉर्चुनिटी अच्छा देखने को मिल सकता है। अगर सपोज कर लीजिए अगर इस लेवल पे खुलती है, ये जो लेवल है आप लोग देख सकते हैं 660 का जो लेवल है, अगर यहाँ पे ओपनिंग होती है तब हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है कॉल साइड की तरफ मूवमेंट। ठीक है दोस्तों, ऐसा मैंने क्यों कहा, क्योंकि देखिए अगर ये लेवल टूट जाती है यहाँ से, देखिए यहाँ से दो बार जो है गिरावट दिखाई है Bank Nifty. तो अगर मंडे के दिन अगर इस लेवल पे ओपनिंग लेती है और इस लेवल को ब्रेकआउट करेगी, ये जो लेवल है बयालीस हज़ार सात सौ का, तो अच्छा खासा ऊपर के साइड की तरफ देखने को मिल सकता है। ठीक है दोस्तों, अगर सपोज कर लीजिए अगर गैप अप ओपनिंग होती है इस लेवल पे बयालीस हज़ार सात सौ के ऊपर, तब हमें यहाँ पे जो है गिरावट देखने को मिल सकता है इस लेवल से। और यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे गैप भी हो जाएगा, तो आप लोग जो है यहाँ पे आप लोग पुट बाई करें इस लेवल पे। जब यहाँ पे रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी तो आप लोग इस लेवल से पुट बाई कर सकते हैं और टारगेट जो है आज का जो क्लोजिंग है वहां तक आप लोग रख सकते हैं एसएल को ट्रेल करके। ठीक है दोस्तों, ये तो गैप अप वाला सिनेरियो हो चुका है। अब देख लीजिए अगर मंडे के दिन गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए। तो ऐसे कंडीशन में जो लेवल होगा बयालीस हज़ार तीन इकहत्तर के लेवल पे। ठीक है दोस्तों, अगर गैप अप और गैप डाउन खुलती है तो ऐसे में हमें अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए Monday को। अगर फ्लैट खुलती है, इस लेवल पे खुलती है, तो ये पूरा का पूरा दिन फिर जो है टाइम पास करेगा इस जोन के अंदर। और यहाँ पे जो कॉल बाई करेंगे उनका भी एसएल हिट होगा, जो पुट बाई करेंगे उनका भी स्टॉप लॉस हिट होगा। ठीक है दोस्तों, और आज के भी दिन देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे क्या मूवमेंट रहा, एक रेंज बाउंड मार्केट रहा, जहाँ पे जिन्होंने एंट्री लिया, कॉल की एंट्री लिया या पुट की एंट्री लिया, वहीं पे उनका एसएल जो है हिट होता गया। तो ऐसे मार्केट के अंदर हमें ट्रेड को तो अवॉइड ही करना चाहिए, हमें यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ, देखिए इंपॉर्टेंट जो लेवल रहने वाली है। चलिए लॉजिक होता है दोस्तों, बिना लॉजिक का हम यहाँ पे कुछ भी नहीं बोलते। देखिए मैंने आप लोगों को ऐसा क्यों कहा, जो अगर गैप डाउन खुलेगी तो अच्छा मूवमेंट, तगड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। देखिए इसके पीछे लॉजिक है। देखिए यहाँ पे जो है देखिए मल्टीपल टाइम जो है रजिस्टेंस लिया गया है, ये देखिए दो बार तीन बार, ठीक है। उसके बाद एज ए सपोर्ट के रूप में काम कर रही है Bank Nifty, देखिए इस लेवल पे, ये देखिए, और आज के दिन क्लोजिंग भी दिया है इस लेवल पे। तो अगर ये लेवल टूटती है Monday के दिन, गैप डाउन खुलती है या फिर फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को तोड़ती है, तो अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है नीचे की तरफ। ठीक है दोस्तों, अगर गैप डाउन खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलेगा कॉल बाइंग करने का। ठीक है दोस्तों, मैंने ऐसा क्यों कहा, इसके पीछे लॉजिक है। इसके पीछे क्या लॉजिक है, देखिए यहाँ पे जो है फ्रेश बायर एक्टिव हो सकते हैं Monday के दिन। ठीक है दोस्तों, तो अगर गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पे वेट करना है। इमीडिएट जो है आप लोगों को यहाँ पे जो है पुट की एंट्री नहीं बनाना है। गैप डाउन खुलेगी तो बहुत ही अच्छा होगा यहाँ पे कॉल बाई करने का, क्योंकि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल टाइम जो है यहाँ पे जो है सपोर्ट भी लिया गया है। ये देखिए यहाँ पे सपोर्ट लिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे कंडीशन में आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे कॉल बाई करना है, यहाँ पे पुट बाई बिल्कुल नहीं करना है। यहाँ पे आप लोग को वेट करना है। कहाँ तक वेट करना है ये देखिए, यहाँ तक जो हो सकता है अगर गैप डाउन खुलेगी Monday को तो यहाँ तक जो है कॉल और पुट दोनों को ही ट्रैप करेंगे इस जोन के अंदर। ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। 250 तक का जो लेवल है ना, बयालीस हज़ार दो सौ पचास तक का, और ये बयालीस हज़ार तीन सौ इकहत्तर का, ये पूरा का पूरा ट्रैप जोन है। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग को यहाँ पे सावधान रहना है। जब तक इस लेवल को ब्रेकआउट नहीं करेगा तब तक हम यहाँ पे गैप डाउन कंडीशन में, तब तक हम यहाँ पे कॉल की एंट्री नहीं लेंगे, या फिर इस लेवल को ब्रेकडाउन करेगी तब आप लोग को जो है नीचे की तरफ मूवमेंट अच्छा देखने को मिल सकता है Monday के दिन Bank Nifty के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ Bank Nifty के जो है सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। और ये जो लेवल है आप लोग अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें ताकि आप लोगों को Monday के दिन कामकाज आ सकती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है Monday के दिन कामकाज करने के लिए Bank Nifty के अंदर। तो चलिए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं nifty का क्या हाल चाल है और Monday के दिन कैसा कामकाज कर सकती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम nifty के चार्ट पे चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब हम nifty के चार्ट पे आ चुके हैं। देखिए nifty के अंदर भी क्या हुआ, आप लोग देख सकते हैं आज के दिन जो है पूरा का पूरा दिन जो है आज के दिन साइडवेज में फंसी रही, पूरा दिन साइडवेज, पूरा का पूरा टाइम पास किया है आज के दिन मार्केट के अंदर। तो ऐसे मार्केट के अंदर मैंने आप लोग को कई बार कहा है जो ट्रेड को अवॉइड करिए। निफ्टी के अंदर बड़ा मूवमेंट कब देखने को हमें मिल सकता है? निफ्टी के अंदर बड़ा मूवमेंट देखने को मिलेगा या तो मंडे के दिन अगर गैप अप खुलती है, ये जो लेवल है आप लोग लेवल देख सकते हैं, अपने चार्ट के ऊपर भी मार्क कर लें, अठारह हज़ार एक सौ तिरपन का जो लेवल है अगर इसके ऊपर खुलती है और यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब जो है या आप लोग यहाँ पे कॉल बाई कर सकते हैं। वो भी यहाँ पे रिस्की रह सकता है क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं फिर जो है इमीडिएट एक रजिस्टेंस है जो कि अठारह हज़ार एक सौ इक्यासी का लेवल है, देख सकते हैं आप लोग, और यहीं से जो है गिरावट दिखाई है निफ्टी के अंदर। तो आप लोगों को ऐसे में वेट करना है इस लेवल का, जब ये लेवल ब्रेकआउट कर जाएगी ना तब आप लोगों को अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है कॉल साइड की तरफ। आप लोगों को अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पे जो है पुट बाई करने का अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा। ठीक है दोस्तों, अब सपोज कर लीजिए अगर मंडे के दिन गैप अप ओपनिंग होती है, देखिए इसका कंडीशन क्या है, दो कंडीशन इसके अंदर हो सकती है निफ्टी के अंदर। देखिए अगर मंडे के दिन गैप अप ओपनिंग होती है और उसके बाद इस लेवल से थोड़ा अप जाएगी और उसके बाद जब रीटेस्ट करने के लिए आएगी तब हम यहाँ पे एंट्री बनाएंगे जब ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी। उसके बाद आप लोगों को जो है अप साइड की तरफ अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर। ठीक है दोस्तों, आप लोग को इमीडिएट यहाँ पे जो है गैप अप पे एंट्री नहीं लेना है, कॉल की एंट्री। ठीक है दोस्तों, जब यहाँ पे रिट्रेस करने आएगी तब हम यहाँ पे जो है कॉल की एंट्री लेंगे और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा कॉल की एंट्री बनाने के लिए। ठीक है दोस्तों, अगर गैप अप होने के बाद इस लेवल पे और इस लेवल को ब्रेकडाउन कर देगी तब हम यहाँ पे इमीडिएट जो है पुट की एंट्री बनाएंगे और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी रहेगा पुट की एंट्री बनाने के लिए। और टारगेट जो है आप लोग यहाँ तक रख सकते हैं जो कि लेवल है अट्ठारह हज़ार बासठ का, और उसके बाद आप लोग एसएल को ट्रेल कर सकते हैं जो आज का क्लोजिंग है अट्ठारह हज़ार सत्ताईस का, यहाँ तक आप लोग टारगेट रख सकते हैं गैप अप ओपनिंग में। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया गैप अप ओपनिंग में हमें ट्रेड सेटअप कैसे बनाना है। ठीक है दोस्तों, अब सपोज कर लीजिए अगर मंडे के दिन गैप डाउन खुलती है निफ्टी, वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा लेवल ये वाला, ये वाला लेवल होगा। ठीक है दोस्तों, जो कि सतारह हज़ार नौ सौ उनहत्तर का लेवल है। अगर यहाँ पे गैप डाउन खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पे इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। ऐसा मैंने क्यों कहा, चलिए मैं आप लोग को थोड़ा चार्ट छोटा करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे जो है, देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मल्टीपल टाइम जो है यहाँ से जो है सपोर्ट लिया गया है। देखिए मल्टीपल टाइम, मल्टीपल टाइम। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक आप लोगों को जो है वेट करना है, यहाँ पे आप लोग को इमीडिएट जो है पुट की एंट्री नहीं बनाना है। ठीक है दोस्तों, पुट की एंट्री कब बनाना है, गैप डाउन खुलने के बाद। ठीक है दोस्तों, जब ऐसे गिरावट दिखाएगी और इसको जब दोबारा रिट्रेस करने जाएगी तब हम यहाँ पे एंट्री बनाएंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ही हम एंट्री बनाएंगे, इससे पहले हम एंट्री नहीं बनाएंगे। अब सपोज कर लीजिए गैप डाउन खुलती है इस लेवल पर और इस लेवल को ब्रेक कर देती है सीधा, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आप लोग ट्रैप हो सकते हैं। क्यों ट्रैप हो सकते हैं? यहाँ पे जो है आप लोगों को फेक ब्रेकडाउन मिलेगा और आप लोग यहाँ पे पुट की एंट्री बनाएंगे और आप लोग यहाँ पे ट्रैप हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो इमीडिएट यहाँ पे नहीं बनाना है। जब यहाँ पे रिट्रेस करने आएगी तब हम यहाँ पे अपना एंट्री बनाएंगे, तब आप लोगों को अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल सकता है nifty के अंदर Monday के दिन। ठीक है दोस्तों, अगर यहाँ पे सस्टेन कर जाती है इस लेवल पे गैप डाउन खुलने के बाद, इसमें दो कंडीशन होगी। अब देखिए, इसको एकदम से ब्रेकडाउन करेगी और उसके बाद जब यहाँ पे कोई भी कैंडल का, जैसे कि मॉर्निंग स्टार इस लेवल पे, इस लेवल पे जो कि लेवल है 17,925 का, इस लेवल पे जैसे कि मॉर्निंग स्टार हैमर कैंडल का फॉर्मेशन होता है, तब हम यहाँ पे जो है कॉल की एंट्री बनाएंगे और यह अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा आप लोगों को कॉल बाइंग करने का। ठीक है दोस्तों, आप लोग टारगेट जो रख सकते हैं, यहाँ तक आप लोग टारगेट रख सकते हैं, यहाँ तक जो आज का क्लोजिंग है 18,027 का जो लेवल है, यहाँ तक आप लोग जो है टारगेट रख सकते हैं अगर गैप डाउन खुलती है और इस लेवल को जो है एकदम से अगर ब्रेक कर देती है और उसके बाद आप लोग को अगर यहाँ पे हैमर कैंडल या मॉर्निंग स्टार कैंडल का यहाँ पे फॉर्मेशन होता है, तब हम यहाँ पे जो है कॉल की एंट्री लेंगे और अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा आप लोगों को यहाँ पे कॉल की एंट्री बनाने का। और यहाँ पे जो है यहाँ तक के लिए आप टारगेट के लिए जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे गैप होगी तो गैप फिल करने जरूर आ सकती है। ठीक है दोस्तों, सारे कंडीशन मैंने आप लोग को जो है यहाँ पे बता दिया। अब देखिए, अगर Monday के दिन फ्लैट खुलती है तो ऐसे कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए। देखिए, अगर यहाँ पे खुलती है ना, इस लेवल पे खुलती है, अगर फ्लैट खुलती है इस लेवल पे, ये पूरा का पूरा जोन जो है, पूरा का पूरा जोन ट्रैपिंग जोन है। ऐसे में आप लोगों को क्या करना है, ना कॉल की एंट्री लेना है ना पुट की एंट्री लेना है, क्योंकि आप लोग Monday के दिन भी जो है कॉल और पुट के चक्कर में यहाँ पे ट्रैप हो सकते हो। तो ऐसे कंडीशन में आप लोग को यहाँ पे कॉल और पुट बिल्कुल भी नहीं लेना है। ये जो 18,027 का जो लेवल है, एक साइकोलॉजी का लेवल है और ये बहुत ही हर्डल सपोर्ट के रूप में कामकाज कर सकती है Monday के दिन। ठीक है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं दो बार, तीन बार और आज के दिन क्लोजिंग भी दिया है यहीं पे। तो देखिए चार बार ये जो है सपोर्ट रिटेस्ट हो चुकी है। तो अगर Monday के दिन गैप डाउन खुलती है तो अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है nifty के अंदर। अगर फ्लैट खुलती है तो ऐसे कंडीशन में हमें ट्रेड को अवॉइड करने में ही अच्छा है, क्योंकि हमारा यहाँ पे जो है नुकसान हो सकता है। देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों को प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो लेवल पे ही जो है बाई करें, बिना लेवल पे आप लोग जो है रैंडमली ट्रेड ना करें। जैसे कि आज के दिन जो लोग कॉल और पुट के चक्कर में रहे होंगे वो यहाँ पे ज़रूर ट्रैप हुए होंगे और वो अच्छा खासा लॉस किए होंगे आज के दिन मार्केट के अंदर।
हालांकि मैंने कल के एनालिसिस वीडियो के अंदर साफ-साफ कह दिया था जो कल के दिन भी जो है कॉल और पुट ट्रैप हो सकते हैं और साइडवेज में मार्केट रह सकती है, लेकिन जिन्होंने फॉलो किया होगा वो तो ज़रूर प्रॉफिट कमाए होंगे। देखिए 99% लोग जो है फॉलो नहीं करते हैं, ठीक है भाई मेरे, एक लाइक तो करते नहीं हैं, एक लाइक करने में क्या जाता है आप लोग का, एक लाइक भी नहीं करते हो। देखिए आप लोग की मर्जी है, इसमें हम कुछ नहीं कह सकते हैं, एक लाइक तो ज़रूर बनता है। देखिए इतना मेहनत से आप लोगों के लिए मैं लेवल निकालता हूँ, एनालिसिस करता हूँ ताकि आप लोगों को काम काज आ सके, बट आप लोग एक लाइक भी नहीं करते हो। चलिए कोई बात नहीं। तो दोस्तों आशा करता हूँ सारे लेवल जो है आप लोग को समझ में आ गई होगी Bank Nifty और nifty की। तो दोस्तों आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये जो लेवल है Bank Nifty और nifty की मार्क कर लें ताकि आप लोगों को Monday के दिन कामकाज आ सकती है। दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।